राजस्तान से इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग निउस निकल कर सामने आ रही है कि राजस्तान में एक और लगातार ये चर्चा चल रही है कि क्या अब एक उम्र के बाद नेताओं को सत्ता का लालत छोड़ कर चुनाओ लड़ने की बज़ाए नई पीड़ी को आगे बढ़ाना चाहिए वीडियो में आगे बढ़ने से पेले वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा पेश करना सुरू कर चुके हैं पहले मंत्री हेमाराम और फिर पूर्वे मंत्री भरत सिंग एलान कर चुके हैं कि वे अब आगामी चुनाओ नहीं लड़ेंगे अब इसी कड़ी में राजस्तान के पूर्वे स्पीकर और पाइलेट समर तक वरिष्ट विदाई दिपेंदर सिंग सेखावत का भी नाम जुड़ गया है दिपेंदर सिंग सेखावत ने जनता के वीज खड़े होकर एलान किया है कि वे उगनी 180 से स्री मादूपूर की जनता की सेवा कर रहे हैं लेकिन अब उनका स्वास्ते इस बात की इजाज़त उने नहीं देता कि वो चुनाओ लड़ें ऐसे में बले ही स्री मादूपूर की जनता उने चुनाओ जिताना चाती है लेकिन अब उओ अपनी जनता की सेवा स्वास्ते कारणों के चलते नहीं कर सकते हैं तो फिर उने चुनाओ भी नहीं लड़ना चाहिए बता दे कि दीपेंदर सिंग शेखावा चाते हैं कि अब कॉंग्रेस पार्टी उनकी जगे उनके बेटे बालूंद सिंग को तिकट दे ताकि कॉंग्रेस पार्टी की कमान अब युवाओं के हाथ में हो कुछ दिनों पहले पूर्वे मंत्री और विदायक भरत सिंग ने ने केवल चुनाव नहीं लड़ने का एलान किया बलकि मुखे मंत्री असो गेलोत से अपील की कि वो भी अब वेबव गेलोत को आगे करे उनकी बात को रंदावा ने भी आगे बढ़ाते हुए कहा कि बड़ी उम्र के नेताओं को तो अब खुद ही ये नेड़ने ले लेना चाहिए उग्री 180 से राजस्तान में चुनाव लड़ रहे कॉंग्रेस के नेताओं की बात करे तो उनमें अब मंत्री हेमाराम, पुर्वे मंत्री भरत सिंग, पुर्वे मंत्री अमीन खान, दिपेंदर सिंग शेकावत और प्रेसराम मोरदिया वो नेता है जो आज भी जनता की पसंद बने हुए हैं और लगातार विदान सबा चुनाव जीत कर विदायक बन रहे हैं उगनी 180 या उचसे पेले वाली पीडी के नेताओं में दिपेंदर सिंग शेकावत, हेमाराम, भरत सिंग और अमीन खान ने तो चुनाव नहीं लड़ने का एलान कर दिया है आप सब की नजरे मुख्यमत्री असो गेलोग पर है कि वो इस पर क्या निड़ने लेते हैं सांब विदान सबा चुनाव में अपने बेटे विरेंदर सिंग को चुनाव लड़वाया था जो वर्तमान में विदायक भी है दोस्तों वीडियो को शेर चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाज